Hello and welcome to Dkguru Tutorial. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, मुझसे अक्सर बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछते रहते हैं कि सर ऐसा कौन सा यूनिवर्सिटी या कौन सा इंस्टीट्यूशन है जहां से रिसर्च करना चाहिए। दोस्तों, मैं एक ही जवाब देता हूं स्टूडेंट्स को कि कोई ऐसा इंस्टीट्यूशन का आप सिलेक्शन करें जो कि बहुत अच्छा हो रिसर्च एरिया में, या फिर वो कम से कम सेंट्रल यूनिवर्सिटी हो, क्योंकि सेंट्रल यूनिवर्सिटी का रिसर्च अच्छा माना जाता है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे ही रिसर्च इंस्टीट्यूशन के बारे में बताने वाला हूं जहां से अगर आप PhD करते हैं तो आपका PhD बहुत ही शानदार माना जाएगा। दोस्तों, ये एक रिसर्च सेंटर है, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ रिसर्च का काम होता है। आप सभी को पता है कि देश में बहुत सारे रिसर्च सेंटर्स हैं जो कि बहुत ही नामी गिरामी भी हैं, साथ ही साथ बहुत ही शानदार रिसर्च यहाँ पे होता है, जिस रिसर्च से कुछ डेटा लेकर सरकार कई बार कई पॉलिसीज भी बनाते हैं। तो इस वजह से ये सारे रिसर्च सेंटर्स को बहुत ज़्यादा अधिक मान्यता दिया जाता है और बहुत ही शानदार PhD माना जाता है अगर आप इस तरीके के रिसर्च सेंटर से PhD करते हैं तो। दोस्तों, centre for economic and social studies से निकल कर आया है PhD admission के लिए नोटिफिकेशन। आप सभी को बता दें कि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ तीन सब्जेक्ट से PhD admission notification निकला है और वो सब्जेक्ट है इकोनॉमिक्स, डेवलपमेंट स्टैटिस्टिक्स और तीसरा है कॉमर्स या फिर बिजनेस मैनेजमेंट। इसके अलावा और कोई भी सब्जेक्ट से यहाँ पे PhD नहीं होता है। चाहे तो आप यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं, यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पे वे सभी स्टूडेंट फॉर्म भर सकते हैं जो कि अपना पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हैं 55% मार्क्स के साथ, और उसके साथ साथ वो एमफिल कंप्लीट कर चुके हैं या फिर वो net jrf क्वालिफाई कर चुके हैं। तो वैसे स्टूडेंट यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं और बाकी डिटेल के लिए आप इसका ऑफिशियल वेबसाइट पे आ सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ पे आएंगे तो आपको लेटेस्ट न्यूज़ में यहाँ पे स्क्रॉल होता हुआ वो नोटिफिकेशन का लिंक दिख जाएगा, जो कि मैंने आपके साथ डिस्कस किया, जो कि आप यहाँ पे देख भी पा रहे हैं। मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि अगर यदि कि आपका सब्जेक्ट इकोनॉमिक्स, स्टैटिस्टिक्स या फिर अगर यदि कि आपका सब्जेक्ट कॉमर्स या बिजनेस मैनेजमेंट है तो आप इस फॉर्म को जरूर भरिए और खुद को एक बहुत ही शानदार इंस्टीट्यूशन से PhD करने का मौका दीजिए।